Dipa knitting channel में आपको स्वागत करती हूँ। आज मैं ये topi design लेकर आई हूँ। ये जेंट्स के लिए भी बना सकते हैं और लेडीज़ के लिए मोती लगाकर भी बना सकती हैं। देखिए, आज मैं ये लार्ज साइज में बनाकर आपको दिखाने वाली हूँ, जिन्हें उल्टे और सुलटे बुनाई आ जाता है वो आसानी से बना सकते हैं। बहुत ही जल्दी बनने वाले ये topi design आज आपसे शेयर कर रही हूँ। ये मैं काफ़ी सारी बना चुकी हूँ और ये देखिए, ये उल्टी साइड में सारी उल्टी उल्टी बुननी है। और देखिए, इसकी ऊपर की साइड भी बहुत ही सुंदर है। और इधर आप पॉपकॉर्न लगाकर भी सजा सकते हैं। कोई भी बिगिनर आराम से बना सकते हैं, बहुत ही आसान है। देखिए, सर्कल बनाना है, सर्कल के पीछे धागा लेकर जाना है और फिर इस तरीके से खींचना है। देखिए, फिर देखिए, ये छोटे वाला धागा आपका लेफ्ट हैंड में और ये लंबा वाला राइट हैंड में इस तरीके से लेना है। देखिए, फिर इस तरीके से लेकर ये छोटे वाले आपका और ये लंबे वाला। देखिए, अब हम ये छोटे वाला इस तरीके से काटी में लेने और ये लंबा वाला। देखिए, ये काटी जो धागे के नीचे कराते हुए इस तरीके से लेकर आना है। आपको इसी तरीके से फंदे डालने हैं। मैं इसमें दो तरीके से आपको फंदे डालने के तरीके बताऊंगी। देखिए, इस तरीके से बनाते हुए आप फंदे डाल सकते हैं। अब देखिए, इस तरीके से भी आप फंदे डाल सकते हैं। इस तरीके से डालने से आपका ये फंदे जल्दी बन जाता है। इस तरीके से डालनी है। कोई भी तरीके से आप फंदे डालिए। इसमें मैं 88 फंदे डाल रही हूँ। लार्ज साइज का है और दो फंदे एक्स्ट्रा डाल रही हूँ। इसमें टोटल 90 फंदे है। आप सिर का गोलाई का हिसाब से फंदे डालकर बना सकते हैं। ये मेरा मोटा ऊल और आठ नंबर का काटी यूज करते हुए बना रही हूँ। देखिए, फर्स्ट फंदे बिना बिना उतारना है और एक फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, धागा पीछे, दो फंदे सीधे। इस तरीके से बिननी है।
आपको मैं भी इसी तरीके से बुनती हूँ सारी। देखिए आपको मैं टाइट बुनने के तरीके दिखा रही हूँ। इस तरीके से लपेटने है धागे में और इस तरीके से बुनने से आपका ये बुनाई टाइट हो जाता है और आप जल्दी भी बुन सकते हैं इस तरीके से बुनने से। अब फिर देखिए मैं आपको दूसरी तरीके दिखाती हूँ। आपको इस तरीके से धागे लेने से भी आप बहुत ही जल्दी बना सकते हैं और बहुत ही टाइट आपका बुनाई आ जाता है। आपको ये दो बात ध्यान देते हुए बुननी है, जिसकी वजह से आपको बुनाई परफेक्ट आ जाता है। आप भी इसी तरीके से बनाइए। फिर देखिए अब मैं ये अंतिम का जो दो फंदे हैं इसे मैं उल्टी उल्टी बिन रही बुन रही हूँ और इधर से मैं सुल्टी सुल्टी बुनूंगी जो उल्टे साइड से। और देखिए ये सीधी में सीधी है और उल्टी में उल्टी है, उल्टी में हम उल्टी बुनेंगे और ये उल्टी है सीधी, तो उल्टी में हम सीधी बुनेंगे। देखिए ये सीधी है, इसे हम सीधी बुनेंगे। धागे अपनी तरफ ये उल्टी है, इसे हम उल्टी बुनेंगे। अर्थात हम जिस फंदा जिस तरह का है उसी तरीके से बिननी है, सीधी में सीधी और उल्टी में उल्टी। यह हमारा टू बाई टू का रिब डिजाइन है। आप कोई भी रिब डिजाइन बना सकते हैं। देखिए इस तरीके से बिननी है। ये आपका आवश्यकता अनुसार इसी हिसाब से बिननी है। देखिए मैं इतनी बॉर्डर बुन चुकी हूँ। अब इसके ऊपर मैं डिजाइन डाल रही हूँ। फर्स्ट फंदे बिने बिने उतारना है और सारी फंदे उल्टी उल्टी बिननी है। देखिए मैं ये अंतिम में आ चुकी हूँ। मैं ये सारी उल्टी उल्टी बुन रही हूँ इस तरीके से। ये हमारा सुल्टी साइड है। अब हम इसका उल्टी साइड से फिर इस तरीके से अपनी तरफ गांठ बनाते हुए बिनेंगे। ये देखिए ये हमारा तरफ गांठ है। अब फिर ये हमारा उल्टी साइड है। फर्स्ट फंदे बिने बिने उतारना है धागा अपनी तरफ। अब फिर सारी फंदे इस तरीके से उल्टी उल्टी बिननी है। आपको सुल्टी तरफ से भी उल्टी और उल्टी तरफ से भी उल्टी बुननी है और इसी डिजाइन आ जाता है सुल्टी तरफ और उल्टी तरफ। आपको इस तरीके से चार रो बुननी है। ये हमारा दो रो बुन बुन चुकी हूँ सुल्टी तरफ से और उल्टी तरफ से। अब देखिए यह हमारा तीसरी रो है और ये हमारा सुल्टी साइड है। इसमें भी हम इसी तरीके से उल्टी उल्टी बिनाई बिन लेंगे।
अब देखिए यह हमारा उल्टी साइड है, इसमें भी हम सारी उल्टी उल्टी बिनाई बिन लेंगे। अब देखिए इसका सुल्टी साइड में इस तरह का डिजाइन आ रहा है, बहुत ही सुंदर है। दो धारी बन चुका है एक, और इधर भी दो धारी बन चुका है। उल्टी तरफ और सुल्टी तरफ एक ही प्रकार का डिजाइन है, देखिए। और फिर हम इसका ऊपर सीधी सीधी बिनाई बिन लेंगे। फर्स्ट फंदे बिने बिने उतारना है और फिर देखिए सारी फंदे सीधी सीधी बिन लेना है। इस तरीके से भी फिर हम चार रो बिनेंगे, सुल्टी तरफ से सीधी, उल्टी तरफ से उल्टी, फिर सिल्टी तरफ से सीधी, फिर उल्टी तरफ से उल्टी बुनते हुए हम ये चार रो पूरी करेंगे। इसी तरीके से बिननी है सीधी सीधी। देखिए सीधी साइड में हम सीधी सीधी बुन रहे थे, अब देखिए हम उल्टी साइड से बुन रहे हैं। उल्टी साइड में हम फिर सारी इस तरीके से उल्टी उल्टी बिनेंगे और सीधी में इस तरह का सीधी वाला डिजाइन आ जाता है। अब भी इसी तरीके से बिनिए। अब देखिए हम ये डिजाइन की सुल्टी तरफ से है, फर्स्ट फंदे बिने बिने उतारना है और फिर सारी फंदे सीधी सीधी बिनने हैं। इस तरीके से बिनने हैं। ये हमारा रो थ्री है और हम ये सुल्टी साइड से बुन रहे हैं। आपको इसी तरीके से सारी सीधी सीधी बुनते हुए बिनने हैं। बहुत ही आसान है, बहुत ही जल्दी एक cap बना सकते हैं। दो चार घंटे में आप एक cap रेडी कर सकते हैं। और दोस्तों से भी शेयर करिए, ये cap बुनने में आसानी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइए और आपको अच्छा लगा तो ज़रूर कमेंट करिए। देखिए ये हम उल्टी साइड से बुन रहे हैं। अभी सारी उल्टी उल्टी बुनाई बुन लेना है उल्टी साइड में। देखिए इतनी मैं बुन चुकी हूँ, अर्थात मैं ये चार रो बुन चुकी हूँ। अब फिर देखिए सुल्टी तरफ से बुन रही हूँ मैं। फर्स्ट फंदे बिने बिने उतारना है। देखिए ये हमारा जो इधर सीधी की नीचे का दो फंदे है ऊपर वाला का, इससे हम इस तरीके से काटी में लेकर आनी है और फिर चढ़ाने है दूसरी काटी में और पीछे की ओर से काटी डालते हुए तीन का एक बिन लेना है। इस तरीके से बिन लेना है धागे अपनी तरफ। फिर देखिए अब इधर हम इस तरीके से धागे अपनी तरफ लेकर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात फंदे उल्टी बुन लेना है। फिर देखिए धागा पीछे लेकर जाना है और फिर देखिए ये सीधी वाले जो आठों वाले फंदे का सीधी के दो फंदे हैं, इससे इस तरीके से उठाना है और फिर कांटी में डालना है। बैक लूप अर्थात पिछली तरफ से तीन का एक। देखिए फिर इस तरीके से सात फंदे उल्टी बुनने हैं। इसी तरीके से बुनने हैं आपको। देखिए इधर में सात फंदे उल्टी उल्टी बुनकर ये जो आठी वाले हैं इसमें मैं ये नीचे का जो फंदे है उठा रही हूँ और कांटी में डाल रही हूँ और फिर पीछे की ओर से तीन का एक। इसी तरीके से बनाइए। मैं भी इसी तरीके से बनाती हूँ। फिर देखिए ये आठों वाली की नीचे का दो फंदे इस तरीके से लेना है, फिर चढ़ाना है और फिर इस तरीके से पीछे से तीन का एक। देखिए इस तरीके से बुननी है। मैं बाकी भी बुनती हूँ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। देखिए इधर हम सात फंदे। यह हमारा आठों वाला फंदा है। इसमें इस तरीके से फंदे उठाना है और फिर चढ़ाना है और फिर तीन का एक बिन लेना है। फिर देखिए एक फंदे सीधे इस तरीके से बिन लेना है। और देखिए ये यही बात को रिपीट करते हुए इसका ऊपर बिन लेना है। और इधर भी हम चार रो रिपीट करेंगे। इसका ऊपर फिर हम फिर चार रो सीधी सीधी बिन लेंगे। और फिर इसका ऊपर किस तरीके से डिजाइन डालने हैं ये मैं आपको दिखाती हूँ। आप भी इस तरीके से आठ रो बिन लीजिए और फिर इसका ऊपर किस तरीके से डिजाइन आ जाता है ये मैं दिखाती हूँ। देखिए इसका ऊपर इस तरीके से डिजाइन आ जाता है। और देखिए ये बहुत ही सुंदर है। ये हम इधर डाल रहे थे जो डिजाइन वो है। और इसका ऊपर जो डिजाइन डालने हैं ये मैं आपको दिखाती हूँ, जिसकी वजह से ये आप आराम से बना सकते हैं। देखिए फर्स्ट फंदे बिने बिने उतारना है धागा अपनी तरफ। फिर देखिए आपको चार फंदे उल्टी उल्टी बिननी है। एक, दो, तीन और ये चार फंदे। चार फंदे उल्टी उल्टी बुननी है। या इसका एक फंदे से आपको पांच फंदे उल्टी उल्टी बुननी है। ये देखिए, ये पांचों वाले फंदे के नीचे का जो सीधी दिख रहे हैं आपको, इसी फंदे उठाना है धागे पीछे। फिर देखिए इस तरीके से कांटी में लेना है, फिर चढ़ाना है ये दो फंदे। और देखिए इस तरीके से पीछे से आपको तीन का एक बिनाई बिन लेना है। देखिए इस तरीके से। फिर देखिए धागा अपनी तरफ, फिर आपको सात फंदे उल्टे उल्टे बुनने हैं। दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। देखिए सात फंदे बुनने के बाद जो आठों वाले हैं इसके नीचे का जो ऊपर वाला नजर आ रहा है फंदे, आपको वो फंदे उठाना है। नीचे में भी हम उसी फंदे में डिजाइन डाल रही हूँ, ये बात भी आपको ध्यान देते हुए बिन लेना है। देखिए इस तरीके से उठाना है फंदे, फिर चढ़ाना है कांटी में और फिर पिछले तरफ से आपको तीन का एक बिनाई बिन लेना है। सारी आपको इसी तरीके से बिन लेना है। देखिए ये मैं सात फंदे उल्टी बुनने के बाद नीचे का दो फंदे उठा रही हूँ और फिर तीन फंदे तीन का एक। देखिए इस तरीके से। फिर लास्ट में हम पांच फंदे उल्टी बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। इस तरीके से बिनने हैं। देखिए ये हमारा सुल्टी साइड है और इस तरीके से डिजाइन बनते आ रहा है। ये डिजाइन आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकती है, बहुत ही सुंदर है और आप दोस्तों से भी शेयर करिए। देखिए इसका ऊपर हम फिर इसी तरीका का डिजाइन बनानी है। सुल्टी तरफ से भी उल्टी और उल्टी तरफ से उल्टी और सुल्टी तरफ से सुल्टी, उल्टी तरफ से उल्टी बुनते हुए चार रो बनाने से हमारा ये डिजाइन आ जाता है। देखिए ये हम सुल्टी तरफ और उल्टी तरफ इस तरीके से बुनते हुए बिनेंगे। देखिए इस तरीके से फर्स्ट फंदे बिने बिने उतारना है और फिर सारे फंदे उल्टी उल्टी बिनने हैं। आप भी इसी तरीके से बिन लीजिए। अब फिर देखिए मैं इसका सुल्टी साइड में हूँ और फिर ये डिजाइन बहुत ही सुंदर है। देखिए कितना सुंदर आ रहा है। और फिर इसका ऊपर हम फर्स्ट फंदे बिना बिना उतारने है और फिर धागा अपनी तरफ और सारी फंदे इस तरीके से उल्टी बुनाई बिन लेंगे।
अभी मैं उल्टी साइड में हूँ, फिर उल्टी साइड से भी सारी फंदे उल्टी उल्टी बुनाई बिन लेना है। देखिए इस तरीके से हम इसमें चार रो बिनेंगे। देखिए ये मैं नाप कर आपको दिखा रही हूँ, ये साढ़े सात इंच हरारी हमारा हो रहा है। और आपका इसका ऊपर भी बना सकते हैं, पर आपको एक बात ध्यान देना है, ये डिज़ाइन आपको इसका ऊपर बनाते हुए घटाई करना है। जो ये डिज़ाइन इसका ऊपर आ जाता है तो ये बिगड़ जाता है, ये बात ध्यान देते हुए आपको घटाई करनी है। अब देखिए मैं इसका ऊपर घटाई कर रही हूँ। फर्स्ट फंदे बिना बिना उतारना है और ये दो तीन और ये चार, अर्थात चार फंदे सीधी बुनने के बाद अब हम इधर डिजाइन डालेंगे। देखिए ये नीचे डिजाइन है, इसका ऊपर हम ये दो फंदे इस तरीके से दूसरी काटी में लेकर जाना है। पीछे वाला फंदा बुननी है और दो फंदे इसके ऊपर से गिराना है। देखिए इस तरीके से, जिसकी वजह से हमारा इधर ऊपर साइड में डिजाइन आ जाता है। देखिए फिर एक दो तीन चार और ये पांच फंदे आपको सीधी बुननी है। पांच फंदे सीधी बुनने के बाद देखिए जो डिजाइन है नीचे, इसी के ऊपर का जो फंदे है दो फंदे, इसे दूसरी काटी में लेकर जाना है। पिछले वाला फंदा बुननी है, बुनने के बाद दो फंदे इस तरीके से दो का एक। देखिए इस तरीके से आपको घटाई करनी है। फिर पांच फंदे सीधे, दो तीन चार और ये पाँच। देखिए जो नीचे का डिजाइन ख्याल करते हुए आपको बिन लेना है। देखिए इधर भी हमारे एक फंदे घट रहे हैं और इधर भी एक फंदे घटने से हमारे इधर पांच फंदे हो रहे हैं। देखिए पीछे वाले फंदे बुनने हैं, फिर दो फंदे गिराना है। इस तरीके से बिनने है। सारी हम इसी तरीके से बिनेंगे। ये मैं अभी लास्ट में आ चुकी हूँ। देखिए ये मैं डिजाइन डाल रही हूँ और फिर एक दो तीन चार और ये पाँच, फिर ये दो फंदे दूसरी काटी में लेकर जाना है। पीछे वाले फंदा बुननी है, दो फंदे इसी के ऊपर से गिराना है।
फिर देखिए एक, दो, तीन, देखिए इधर हमारे एक फंदे घट रहे हैं, इसलिए हमारे ये चार फंदे हो रहे हैं। देखिए ये डिजाइन बहुत ही सुंदर है। इसका ऊपर फिर हम घटाई करते हुए टोपी का आकार दे रहे हैं। फिर उल्टे साइड से फिर सारी उल्टी उल्टी बिननी है, इस तरीके से बिननी है। फिर देखिए फर्स्ट फंदे बिने बिना उतारना है और फिर दो, ये तीन फंदे बुनने के बाद जो हमारा डिजाइन है और नीचे भी हमारा डिजाइन है, इसी के ऊपर हम ये दो फंदे दूसरी कांटी में लेकर जाना है, पीछे वाले फंदे बुनने हैं, इसका ऊपर से फिर दो फंदे गिराना है, इस तरीके से गिराना है। और फिर देखिए इस तरीके से बनाने के बाद फिर हम तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। फिर देखिए तीन फंदे सीधे बुनने के बाद दो फंदे दूसरी कांटी में लेकर जाना है, पीछे वाले फंदे बुनने हैं, इसका ऊपर से दो फंदे गिराना है। इसी तरीके से बनाइए। देखिए लास्ट में भी आपको इसी तरीके से बिनने बनाना है। हम तीन फंदे सीधे बुनने के बाद ये डिजाइन डाल रहे हैं। और फिर देखिए जो लास्ट का तीन फंदे सीधे बुन लेना है। इस तरीके से बनाइए। अभी हम उल्टी साइड से बुन रहे हैं। उल्टी साइड से सारी उल्टी उल्टी बुनाई बुन लेना है। इस तरीके से बनाइए सारी। देखिए अब फिर हम इसका घटाई करते हैं कि ये घटाई आपको किस तरीके से घटाना है, ये मैं दिखाना जा रही हूँ। देखिए ये एक फंदे बिनने हैं और दो फंदे इस तरीके से दूसरी काटी में पीछे वाले बुनने हैं और दो फंदे जो है इसी के ऊपर से गिराना है। देखिए फिर एक फंदे बिनने हैं और फिर दो फंदे दूसरी काटी में लेकर जाना है, पीछे वाले फंदे बुनने हैं और फिर दो फंदे इसी के ऊपर से गिराना है। फिर देखिए आपको एक फंदे बिननी है और स्टिच का एक फंदे भी आपको सीधे बुननी है। देखिए इस तरीके से बिनने है। अब फिर इसका ऊपर फिर हम कटाई करते हैं।
देखिए इसका ऊपर अलग तरीके से घटाई करना है। फर्स्ट फंदे बिने बिना उतारना है, दो फंदे दूसरी कांटी में लेकर जाना है, पीछे वाले फंदे बुननी है और इसका ऊपर से दो फंदे गिराना है। इस तरीके से बनाते आ रहे हैं हम। देखिए ये हमारा डिजाइन है, इसमें हम सीधी बुनेंगे इस तरीके से। फिर देखिए दो फंदे दूसरी कांटी में लेकर जाना है, पीछे वाले फंदे बुननी है और दो फंदे गिराना है इस तरीके से। अब फिर देखिए ये डिजाइन वाला जो फंदे है इसे हम सीधी बुनेंगे। इस तरीके से घटाना है आपको। मैं भी सारी इसी तरीके से घटाती हूँ। फिर देखिए दो फंदे दूसरी कांटी में लेकर जाना है, पीछे वाले फंदे बीनने हैं और इसका ऊपर से दो फंदे गिराना है। अभी हमारा पास लास्ट वाला एक फंदे है, इसे हम सीधी बीन लेंगे। देखिए इस तरीके से बीननी है और ये हमारा घटाई पूरा हो चुका है। अब फिर देखिए ये किस तरीके से बंद करना है ये मैं दिखा जा रही हूँ आपको। ये फंदे आपका कम बेसी हो सकते हैं साइज अनुसार। देखिए अब इसका ऊपर हम एक फंदे डालेंगे, इस तरीके से फंदे डालना है और फंदे डालने के बाद सारी फंदे इसके ऊपर से इस तरीके से गिराना है। देखिए इस तरीके से गिराएंगे और फिर आपको ये धागा इस तरीके से ताननी है और ये निकालने के बाद इसका जो गोल है गोल में इस तरीके से धागे लेकर जाना है और फिर आपको ये नट लगाना है। देखिए अब इसका ऊपर हम सिलाई करेंगे। देखिए ये ऊपर का साइड बहुत ही सुंदर है और देखिए आप इस तरीके से नीचे का और ऊपर का फंदे लेते हुए सिल सकते हैं। इस तरीके से सारी आपको इसी तरीके से सिलनी है। मैं भी इसी तरीके से सिलती हूँ। फिर आपको ये किस तरह का बना है ये मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए मैं ये लास्ट में आ चुकी हूँ सिलते हुए। और देखिए इधर हमारा जो सर्कल है इसमें हम धागे डालेंगे और फिर ये नट बना और फिर फिर एक बार नट लगाएंगे और ये धागे आप लग कर सकते हैं। दोनों धागे काटने हैं आपको।
ये topi design आप आसानी से बना सकते हैं कोई भी साइज़ में। मैं आपको ये साइज़ बता रही हूँ। आपको सिर का गोलाई का हिसाब से फंदे लेना है, फिर आपको आठ की मल्टीपल में फंदा लेकर दो फंदा एक्स्ट्रा रखकर बना सकते हैं। देखिए ये मेरा बहुत ही जल्दी आने वाले video है। अभी तक मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और दोस्तों से भी मेरा ये video शेयर करें और लाइक करना मत भूलिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि।